तो हेलो गाइज गाइज आज हम डिस्कस करेंगे Signature Global के रिगार्डिंग में। यहाँ हम किसी प्रोजेक्ट को बेचने के लिए नहीं बैठे हैं, हम सिर्फ मिस्टर मनोज जी से सिर्फ डिस्कस करेंगे Signature Global के रिगार्डिंग, उसके बैकग्राउंड के रिगार्डिंग, कब ये स्टार्टिंग हुई थी, कौन कौन फाउंडर है और इनके Future में क्या प्लानिंग है, सिर्फ इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। हमारी टीम भी सर से कुछ सवाल हैं वो डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए अगर आप Signature Global को बिल्कुल डीपली से समझना चाहते हैं और इसकी स्ट्रेंथ को समझना चाहते हैं, Future Development को समझना चाहते हैं और, और सिग्नेचर ने पिछले क्या क्या Development किए हैं आज तक, उसके बारे में भी सब कुछ डिस्कस करेंगे। तो आज हमारे साथ मिस्टर मनोज रावत जी हैं, तो हम इनसे जानेंगे सिग्नेचर के बारे में। वैसे मनोज जी ने काफ़ी डेवलपर फर्म में काम किया है, तो मनोज जी को Real Estate की काफ़ी अच्छी नॉलेज भी है और डीपली से ये Real Estate के बारे में अच्छी तरीके से जानते हैं। तो आ, स्वागत करूंगा हाँ, मनोज जी आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आप थोड़ा सा आ, हमारे सब्सक्राइबर को गाइड करें Real Estate के बारे में। तो सबसे पहले आप अपने बारे में थोड़ा बताइए।
मनोज कुमार राउत, अभी थोड़ा रिसेंटली मैंने ज्वाइन किया Signature Global, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है मुझे ब्रांड के साथ जुड़े हुए, करीबन छः सात महीने हुए हैं। अभी रिसेंटली एक बहुत सक्सेसफुल प्रोजेक्ट अब किया था मैंने, और D X P thirty seven D, अगर आपने सुना होगा, डी एक्स पी डीलक्स, जो बहुत ज़्यादा ही सुपर हिट रहा था। I think more than nine hundred unit हमने बेचे थे उस पूरे पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में। And it is one of the most excitement हमारे लिए भी था, क्योंकि हमारा पहला प्रोजेक्ट था। उस एक Luxury में हम जब एंटर करते हैं तो हमेशा एक इम्पोर्टेंस होता है कि भाई कि हम क्या कर पाएंगे, क्योंकि this is our first time and we did it. Market में हम सबसे पहले नंबर थे जब हमने वो प्रोजेक्ट लॉन्च किया और हमने वो पूरा कंप्लीटली शूट किया।
थोड़ा सा जैसे बैकग्राउंड, कब से ये स्टार्टिंग हुई थी, तब कब क्या प्लान किया था इन्होंने और किसके साथ ये कंपनी स्टार्ट की?
और अगर मैं Signature Global की बात करूँ, एज अ कंपनी की बात करूँ, तो दो हज़ार चौदह में फॉर्मेशन हुई थी। प्रदीप अग्रवाल जी फाउंडर हैं इनके, मेन चेयरमैन अगर मैं बात करूँ तो आप जितने भी आप कॉन्फ्रेंसेस देखते होंगे, सारे कॉन्फ्रेंसेस प्रदीप अग्रवाल जी हैंडल करते हैं।
हम्म
फोर ब्रदर्स हैं जो पूरी कंपनी को ओवरटेक करते हैं। प्रदीप जी हो गए, ललित जी हो गए, देवेंद्र जी हो गए, ए, रवि अग्रवाल जी हो गए।
हम्म
ये सारे चारों ब्रदर्स मिलके कंपनी को रन करते हैं। एंड uh, अगर मैं Signature Global की थोड़ी सी हिस्ट्री की बात करूं तो Signature Global स्टार्ट हुआ था, we entered into the affordable segment. बहुत लोगों का क्वेश्चन भी रहता है है ना, कि आपने स्टार्ट कैसे किया, तो हमने अफोर्डेबल सेगमेंट से स्टार्ट किया था।
हम्म हम्म
सो, हमने सारे स्टेजेस देखे हैं, from affordable to mid rise to this luxury.
हम्म hmm hmm
तो हमें बहुत टाइम लगा है यहाँ तक पहुंचने में, हमने बहुत चीजें सीखी हैं इस रास्ते में। अगर मैं बात करूँ, uh, जब हमने स्टार्ट किया था अफोर्डेबल, अगर मैं बात करूं from two thousand fourteen to two thousand nineteen तक, मार्केट में हमने सबसे ज्यादा कैप्चर किया था, forty six to forty eight percent हमारा अफोर्डेबल का कैप्चर था।
हम्म हम्म ओके।
मेजरली हम मार्केट रन कर रहे थे पूरे इंटायर एन सी आर में अफोर्डेबल में।
हम्म हम्म
अगर मैं अफोर्डेबल की बात करूं तो एक ही नाम आता था, Signature Global, एक टाइम में।
signature.
फिर हमने अपने आप को और थोड़ा प्रीमियम कैटेगरी में हम लेके गए।
हम्म हम्म
हम मैं बात करूंगा फ्लोर्स की, एक बहुत अच्छा सा हमारे पास दीनदयाल आवास योजना का स्कीम आया था हरियाणा गवर्नमेंट से, हमने वो स्टार्ट किया था।
हम्म हम्म
वहां पर भी हमारे छियालीस परसेंट का मार्केट था। आप देखेंगे फ्लोर्स में अगर मैं बात करूं तो मेजर इन्वेंट्री signature global के पास थी इन चार पांच सालों, दो हज़ार उन्नीस से लेके दो हज़ार चौबीस तक, आज तक लास्ट इन्वेंट्री हम ही बेच रहे हैं।
हम्म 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 ओके। हम्म
ऑलमोस्ट सारे सोल्ड आउट हो गए हमारे। अगर मैं बात करूं अपने लो राइज की, कुछ कुछ जगह चार पांच चार पांच दो दो यूनिट्स पड़ी होंगी, ऑलमोस्ट ऑल सोल्ड आउट है।
हम्म हम्म बिल्कुल। तो सिग्नेचर ने अफोर्डेबल ही क्यों शुरुआत की? वो Luxury भी ट्राई कर सकता था।
अफोर्डेबल की डिमांड थी सर।
हम्म
अब उस टाइम में देखेंगे दो हज़ार चौदह में आपने भी देखा होगा, एक टाइम आया था जब बहुत सारे डेवलपर्स गायब हो गए थे।
हम्म हम्म हाँ, बिल्कुल सही है। हम्म
आप बहुत सारे, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, जहां पर इतने सारे डेवलपर्स थे जहां पर रेरा के गाइडलाइंस नहीं थे, बहुत स्टॉक प्रोजेक्ट हो गए थे, चैनल पार्टनर्स परेशान थे।
हम्म हम्म
वो एक ऐसा टाइम था, अगर मैं बात करूं दो हज़ार चौदह से लेके दो हज़ार सत्रह, जहां पर डाउनफॉल था हमारे Real Estate के पूरे ऑल टाइम हाई का, है ना।
हम्म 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 हम्म
तो वहां पर डिमांड थी एक Affordable Housing की अगर बात करें, है ना, और ऐसे हाउसिंग स्कीम जो गवर्नमेंट रन करे, ठीक है, पी एम आई का बेनिफिट मिलता था उसमें लोगों को।
हम्म हम्म बिल्कुल।
एक टाइम था जब हमें Real Estate को रन करना था, राइट, घर तो देना ही था बट Real Estate को भी रन करना था।
हम्म
आप देखेंगे इतना ज्यादा हाई प्राइस था उस टाइम में Gurgaon में that people have started moving to Manesar, Bhiwadi, Manesar.
Bhiwadi उस side जा रहे थे।
Bhiwadi चमक गया था एक टाइम में, उस टाइम
क्योंकि भिवाड़ी में आ, मैं उस टाइम मैं स्टार्ट किया था तो Real Estate के अंदर भी देखा था, तो मोस्टली जो कस्टमर जो बायर थे, क्योंकि आ, तकरीबन बीस पच्चीस लाख रुपए में भिवाड़ी मिलता था अपार्टमेंट, क्योंकि सोना उस टाइम इतना डेवलप हुआ नहीं था।
भिवाड़ी मिलता है, बिल्कुल इतना डेवलप नहीं हुआ था। एब्सोल्युटली राइट,
Gurgaon के अंदर वो हाई राइज और बड़े टिकट साइज के थे। न्यू Gurgaon के अंदर तब शुरुआत ही हुई थी, इतनी कोई खास नहीं, तो Gurgaon के अंदर भी तकरीबन अस्सी नब्बे लाख रुपए में मिल जाता था अपार्टमेंट।
एब्सोल्युटली भिवाड़ी ज्यादा शुरू हुआ था।
तो भिवाड़ी शुरू हुआ था।
रीजन यही था, आप जो बिल्कुल सही कह रहे हैं, न्यू जो Gurgaon है उस टाइम में बिल्कुल उस स्टेज में नहीं था जहां पर लोग जाए, मूव करें।
हम्म हम्म
I think तब डी एल एफ ने I think New Town Heights की शुरुआत करी थी, ठीक है, दो हज़ार दस में स्टार्ट करी थी, छियासी इक्यानवे की मैं अगर बात करूं, तब स्टेज था फॉर्मेशन का, बट वो टिकट साइज इतना था कि वो क्लाइंट्स जो एक अफोर्डेबिलिटी के रेंज में नहीं आ रहा था।
न्यू टाउन हाइट, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
तो people have started moving out Gurgaon से, people have started moving to Bhiwadi जहां पर major chunk.
भिवाड़ी। Hmm
But now it's time Gurgaon market को हमें एक ऐसा सेक्टर लाना था जहां पर Real Estate बूम करे और लोग के वो अफोर्डेबल रेंज हमने देखा, हमने वो सेक्टर फिर उसको कैप्चर करा।
hmm हम्म हम्म
हम फिर आप देखेंगे हम कि सारा का सारा फ्लो सप्लाई अफोर्डेबल में यहाँ और लोगों ने स्टार्ट किया यहाँ पर रहना, क्योंकि जब लोगों को यहीं पर घर चीज मिल रही है, सारी चीजें मिल रही हैं, विद गवर्नमेंट का जो बहुत अच्छा सा इनिशिएटिव था पी एम आई का, वो इनिशिएटिव मिलना स्टार्ट हुआ तो सारे लोग दोबारा वापस Gurgaon में आ गए।
हम्म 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 हम्म
तो that is one of the good sign. And हमें बहुत आज भी उस अगर मैं बात करूं क्रेडिबिलिटी हमारी Construction से लेके अगर आप देखें, Construction हम आईवन की करते हैं, right, one of the beautiful construction you will see जिसमें लोग ट्रस्ट करते हैं वो सिग्नेचर है।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल।
अगर मैं अफोर्डेबल्स की बात करूं उस टाइम में तो लोग सिग्नेचर को जानते थे because of the construction, value for money आप कह सकते हैं।
बिल्कुल।
अब थोड़ा सा हमने भी अपने आप को टाइम के हिसाब से हम थोड़ा Luxury के एंटर हुए, जैसे मैंने आपको फ्लोर बताया।
हम्म हम्म,
नाउ अभी रिसेंटली आपने सुना होगा in the month of March हमने एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया था D X P high rise.
high rise का।
So that is where we entered into the luxury segment. और क्लाइंट, जितने भी क्लाइंट्स थे, एवरीवन वाज हैप्पी।
हम्म
अगर मेरे टेस्टिमोनियल देखेंगे आप, हमने बहुत जगह टेस्टिमोनियल भी लगाए, each and everyone was happy because Signature का वो ड्रीम प्रोजेक्ट था।
hmm हम्म।
पहला प्रोजेक्ट हमेशा खास होता है।
जी, आपने आपके जो प्रोजेक्ट है काफी, जैसे कि दीन दयाल के हो गए या फिर आपके अफोर्डेबल के हो गए, तो कुछ ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो बहुत सा ज्यादा टाइम तक डिले भी हुए, तकरीबन एक से डेढ़ साल डिले भी हुए, तकरीबन कोई दो साल तक भी डिले हुआ है प्रोजेक्ट आपका,
सर ऐसा तो नहीं है कि डिले हुआ है, आप लॉकडाउन की शायद से बात कर रहे होंगे।
क्योंकि उसी टाइम में सबसे ज्यादा प्रोजेक्ट।
लॉकडाउन वाज लॉकडाउन में भी हमारा काम चल रहा था।
हम्म
थोड़ा बहुत रीजन ये था कि जब गवर्नमेंट ने कंप्लीट रिस्ट्रिक्शन लगा दी, उसकी वजह से बहुत सारे प्रोजेक्ट्स डिले हुए।
हम्म हम्म
not ours, मैं पर्टिकुलरली बात करूंगा, Gurgaon मार्केट में देखेंगे जैसा एंटिसिपेटेड नहीं था।
हम्म हम्म
समटाइम्स क्या होता है कि कुछ चीजें एंटिसिपेटेड नहीं होती है, है ना, तो वो नेचुरल क्लैमिटी आप कह लें, राइट, उसकी वजह से।
हम्म, ओके।
बट अब सारे प्रोजेक्ट्स हमारे टाइम में डिलीवर्ड है, जो जो हमने टाइम, आप अभी आप देखेंगे दो हज़ार पच्चीस से लेके छब्बीस तक हम सत्रह मिलियन स्क्वायर फीट डिलीवर करने वाले हैं।
हम्म Okay.
We are year on year increasing our sales, we are year on year increasing our pre sales.
हम्म
तो ये that is a good sign. तो डिले की जो बात है, it's all on time now.
हम्म।
ऐसा एक भी प्रोजेक्ट नहीं है आप देखेंगे बैक टू बैक मेरे लॉन्चेस भी रहेंगे और बैक टू बैक में डिलीवरी भी करने स्टार्ट करेंगे,
हाँ, ये तो है कि अफोर्डेबल हो चाहे दीनदयाल हो चाहे एस सी ओ हो या Luxury हो या Commercial हो, सिग्नेचर के पास हर प्रकार की प्रॉपर्टी का पैकेट है कि कोई भी कस्टमर किसी भी कंसेप्ट के अंदर अगर प्रॉपर्टी खरीदने जाता है तो सिग्नेचर के बाद सब कुछ है।
राइट।
बट अफोर्डेबल में ऐसा नहीं अ, लगता कि अ, उस टाइम के बाद अ, कि सिग्नेचर बिल्कुल ही अफोर्डेबल बंद कर रहा है या कुछ ऐसे प्लान हो Future में कि अफोर्डेबल में जारी रहेगा?
सर अगर मैं अफोर्डेबल की बात करूं, हमने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी आपने देखे होंगे। तिरानवे में हमारे कुछ प्रोजेक्ट्स हैं, इकहत्तर में अफोर्डेबल है, बहुत सारी जगह है हमारे पास अफोर्डेबल।
अब जिन जिन के मेरे पास ऑलरेडी बिल्डिंग प्लान सैंक्शन है, क्या होता है पहले बिल्डिंग प्लान सैंक्शन होता है एक पूरे प्रोजेक्ट का, जितने भी बड़ा वो प्रोजेक्ट है, जहां पर ऑलरेडी हमारा सैंक्शन है वहां पर तो और आएंगे।
हम्म हम्म हम्म
मान लीजिए जहां पर चार टावर हम ला चुके हैं और छह टावर्स का बिल्डिंग प्लान सैंक्शन था, तो वहां पर डेफिनेटली सिक्स टावर्स और दो टावर्स आएंगे।
हम्म हम्म
बट अभी के लिए फिलहाल के लिए we are major हमारा जो मेजर ध्यान रहेगा प्रोजेक्ट की अगर मैं बात करूं तो हमारा एक Luxury सेगमेंट है, उसमें हमारा बहुत ज्यादा फोकस है, क्योंकि हमने अभी जस्ट स्टार्ट किया, we wanted to make that in that stage.
हम्म ओके। हम्म
जैसे हम अफोर्डेबल कुछ स्टेज पे लाए या हम फ्लोर्स की अगर बात करें उस स्टेज पे लेके आए, तो सिमिलरली हम Luxury के बारे में बात करूंगा उस स्टेज पे हमें लेके आना है जहां पर हमें नंबर वन रहना है।
ओके। तो इसमें जैसे कंपनी काफी टाइम दो हज़ार चौदह से लेके अभी तक हो गया, तो दो हज़ार तेईस में आके इन्होंने अपना अपना I P O launch किया। तो उस I P O launch करने का मतलब अ, क्या पर्पस था कि उनकी उनको पब्लिक से फंड की जरूरत पड़ गई?
सर कुछ ही कंपनीज लिस्टेड होते हैं, that shows public trust.
हम्म
Public पैसा कब लगाते हैं? जब पब्लिक को पता होता है कि कंपनी ग्रो कर रही है।
हम्म
And we are the company जो हम टू फिफ्टी के पूरे India के फॉर्च्यून टू फिफ्टी कंपनीज में आते हैं in terms of revenue wise, right, growth wise मैं बात करूं, दस साल में नॉर्थ साइड पे कोई कंपनी लिस्टेड कंपनी जो Real Estate की अगर मैं बात करूं कोई लिस्टेड नहीं हुई थी।
हम्म hmm हम्म हम्म
We were the one who got listed.
hmm Okay.
लोगों का ट्रस्ट था, आप विश्वास नहीं करेंगे, सितंबर दो हज़ार तेईस को अराउंड तीन सौ सत्तर के आसपास का हमारा शेयर था।
हम्म
आप आज ट्रेड देखेंगे करीबन करीबन तेरह सौ चौदह सौ के आसपास, चौदह सौ आसपास चल रहा है।
हाँ, तेरह सौ चौदह के आसपास ये ट्रेड चल रहा है।
That's a good sign. आप देखेंगे ट्रस्ट मिल रहा है, हम प्रोजेक्ट डिलीवर कर रहे हैं, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ रही है, बैक टू बैक डिलीवरी की हम स्टेज पे आ गए हैं, सारे प्रोजेक्ट दिख रहे हैं, that's a good sign.
हम्म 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 Okay. तो इसमें आप लोगों ने जैसे लास्ट जो प्रोजेक्ट, पहला ही प्रोजेक्ट था जो आपका Luxury कंसेप्ट है उसके अंदर था, तो आपने न्यूज़पेपर वगैरह में जैसे ऐड डाली कि भाई हमने अड़तालीस आवर्स में उसको सोल्ड कर दिया था, तो क्या वो सही है या वैसे ही न्यूज में आपने एक हाइप बनाने के लिए?
राइट right. बिल्कुल भी नहीं सर, आप विश्वास नहीं करेंगे, आ, हमने दो दिन तक अड़तालीस आवर्स तक बारह बारह एक एक बजे तक हमने काम किया है and we are very happy to see the response.
हम्म hmm हम्म
आप नौ सौ प्लस फ्लैट बेचे हमने, that's a commendable job.
okay. Hmm
I think nine fifty nine forty के आसपास हमारी टोटल इन्वेंट्री है, जिसमें हमने मोर देन नाइन हंड्रेड के पार फ्लैट उसी दिन बेच दिए थे।
हम्म
That's a very good sign to sell it.
hmm.
Sir वैसे तो पता ही है, Construction क्वालिटी अच्छी रहती है, मार्केट के ट्रेंड के हिसाब से हर सेगमेंट में इन्होंने काम किया है, तो कस्टमर को कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। Customer चाहे एक लाख चाहे एक करोड़ का हो या डेढ़ करोड़ का हो, सिग्नेचर ने हर एक हाउसिंग को मतलब ट्रैक किया है इस बजट में भी।
One stop solution है।
लेकिन मेन क्या आता है, जैसे इन्वेस्टर के लिए बात करें तो इन्वेस्टर के लिए कहीं ना कहीं डिफिकल्ट होता है Construction लिंक प्लान में जाना, ये सब थोड़ी सी आती है, तो I think इस पे थोड़ा सा सोच विचार करना चाहिए क्योंकि
करेंगे। देखो सी एल पी प्लान, मैं आपकी बात बिल्कुल समझते हैं, investors are more than happy. मैं आपको ऑनेस्टली बोलूँ, आप डी एक्स पी में हमारा देखेंगे इतने सारे एन आर आई क्लाइंट्स ने हमारे यहाँ फ्लैट खरीदा है, राइट। इतने सारे क्लाइंट्स ने कुछ सोचा होगा, they are probably investors, end users भी हो सकते हैं, बट तो जब बाहर से फॉरेन हम यही समझते हैं कि इन्वेस्टर्स होंगे, राइट। बट
मेरे हिसाब से तो एंड यूजर ज़्यादा है।
राइट सी एल पी हम प्लान इसलिए रखते हैं क्योंकि क्लाइंट को हम जेन्युइन अमाउंट मांगना चाहते हैं, एज पर Construction, जितना हम Construction करेंगे उतना पेमेंट मांगते हैं। बट हाँ, इसमें हम कुछ, अगर आप पेमेंट्स प्लान की बात करें तो I think वो डिसीजंस हमारे डायरेक्टर्स एंड टीम्स का, स्ट्रैटेजी टीम्स का होता है, वो डिसाइड करेंगी कि कुछ बेटर पेमेंट प्लान इन्वेस्टर्स के लिए आ जाए, उस पर वर्क करेंगे डेफिनेटली।
हाँ, वो आपको करना चाहिए।
लेकिन इसमें एक चीज मेरी मानना है कि जो डेवलपर Construction लिंक प्लान लेके आता है, देखो प्रॉपर्टी बनाना एक डेवलपर के लिए बहुत जरूरी है कि वो प्रॉपर्टी को कंप्लीट करे। सबसे पहले तो यही सबकी आस होती है कि प्रॉपर्टी मिल जाए। अगर आप ऐसे कुछ लुभावने ऑफर लेके आप प्रॉपर्टी में एंटर होता है डेवलपर कोई और फिर प्रॉपर्टी बनाने लगता है, तो वो मोस्टली प्रोडक्ट स्टक हो जाते हैं, क्योंकि उसके पास वो पैसा पहुंच ही नहीं पाता, बनाने का पैसा ही नहीं रहता। अगर Construction लिंक प्लान अगर चलता है कोई डेवलपर, आप देखो जितने भी रेपुटेटेड डेवलपर जो पुराने हैं वो Construction लिंक से ही काम करते हैं, क्योंकि उनके पास वो बना रहे हैं और वो पैसा ले रहे हैं, जो कि हक बनता है। तो Construction लिंक प्लान और सी एल पी प्लान, ये दो ही प्लान हो गए हैं। सी एल पी प्लान एक ऐसा है कि जो शुरू में पैसा ले लिया, भाई मैं सुपर स्ट्रक्चर तक का पैसा मैंने अभी ले लिया आपसे। सुपर स्ट्रक्चर पे पैसा क्यों लेता है डेवलपर? ताकि भाई अब फिनिशिंग का काम हो गया, पैसा दो, मैं फिनिशिंग करूंगा आपके पैसे से, और बाकी का जो पैसा है पोजीशन पे लेता है, वो कहता है भाई ये मेरा प्रॉफिट हो गया। तो यानी आपका सी एल पी Construction अगर कहीं कहीं देखोगे तो बात बराबर ही पड़ती है Construction में।
लेकिन कस्टमर का पैसा भी तो उस टाइम ज्यादा जाता है ना।
हाँ, वो ज्यादा Construction में ज्यादा जाता है क्योंकि वो बना भी तो रहा है ना जल्दी जल्दी उसके हिसाब से।
मैं आपको एक, मैं वही है, आप देखेंगे C L P plan is one of the best plan. Reason being ये है क्योंकि जैसे रेरा इंप्लीमेंट हुआ है हमारे पास, है ना, तो रेरा रेरा के पास एक एस्क्रो, उन्हें एक थर्ड पार्टी, एक हमारा बैंक अकाउंट बनता है, एस्क्रो अकाउंट बोलते हैं जैसे, ठीक है। अब builder can not keep entire amount with us, ठीक है। पहले ये सारा अमाउंट एस्क्रो अकाउंट में जाता है, एक बिल्डर को एक एस्क्रो अकाउंट खोलना पड़ता है, वो कोई भी कोई भी बैंक हो सकता है, उसके पास वो अकाउंट में जाता है। एंड रेरा के गाइडलाइंस होती हैं कि कितना अमाउंट, कितना परसेंटेज उससे हमें Construction भी चाहिए, तो that is a trust. और ये Construction लिंक मैं मानता हूं कि इससे बेटर ये होता है कि आपका Construction फेज में हो जाए। अब वो बात अलग है कि कुछ हम डेवलपर्स की बात नहीं करेंगे कि, लेकिन जिनकी जिनको बनाना होता है वो बना लेते हैं, ये प्लस पॉइंट है Construction. टाइमली Construction को पैसा आ रहा है, कंपनी को पैसा आ रहा है। अगर कम, किसी भी कंपनी को टाइम से पैसा आता है तो I mean उसका Construction का पेस भी उस हिसाब से। एंड मुझे ग्रो करना है पर्टिकुलरली, लाइक हमारे बैक टू बैक projects आएंगे, प्लान्ड है हमारे, ठीक है, जैसे मैं बता रहा था, तो तो उस हिसाब से आप आप देखें कि हमारा Construction पेस होना चाहिए, हमारा टाइम में डिलीवर होना चाहिए।
आप Future प्लानिंग के बारे में।
तो this is one of the best plan that for us suits. And I think construction में uh, लोगों को भी पसंद है। अब डिपेंड करता है कि अलग अलग पेमेंट प्लान्स होते हैं, will see what we can do in future,
आप ऐसे
Okay, let me ask the question. As we all know that there are so many reputed companies, builders and developers in the market.
right.
So what makes you different from others? Like if you are saying that you are going to launch a new project having three crores of starting budget and कोई और बिल्डर है जो सेम बजट में आपके नियर बाय में अपना एक सेगमेंट लॉन्च कर रहा है,
hmm.
हम्म
वो मुझे क्वेश्चन करे that why should I buy this one instead of this one, तो मैं उसको क्या क्या फीचर्स बताऊं, क्या की पॉइंट्स बताऊं कि मैं उसको कन्विंस कर पाऊं कि नहीं ये नहीं ये बेटर है।
आपने एक बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा इसमें कि what we are doing different. मैं अगर उसकी बात करूं, in this almost ten years, in a decade if I talk about, I've seen everything, everything from starting from affordable to mid-size to luxury. I didn't jump directly to the segment. I tested myself. I've given something to people. People are happy. You go and see uh, the project that we have given to the clients, those who are those we completed project, go and ask the client, they are all happy, right? So testimonial मेरे लिए बहुत काम किया, ठीक है।
But I can't ask but I can't ask client ना कि हमने इन इन क्लाइंट्स को सॉर्ट आउट करा है, आप जाओ।
धीरे नहीं, we give the testimonial, testimonial always work. मेरी मेरी mouth publicity, mouth marketing is better always, है ना। लोगों को पता होता है कि लोग क्या खरीद रहे हैं, और आप ये मान लीजिए आपके रिलेटिव आपको बोल रहे हैं कि signature global ले लीजिए, इससे Best नहीं हो सकता, right?
Your knowledge and confidence always makes a you know better difference.
Yes,
<laughs> इसमें दो डिफरेंट भी आते हैं।
हाँ,
उसमें ये आता है कि मान लीजिए आपका प्रोडक्ट है और एक अदर प्रोडक्ट है, साथ ही है, तो एक प्रोडक्ट जैसे कि आपका है Construction लिंक प्लान है, दूसरा दे रहा है कि एक लाइबल पेमेंट प्लान दे रहा है कि कस्टमर चाहता है कि मैं अभी पेमेंट करके मैं ढाई तीन साल तक फ्री हो जाऊंगा, मेरी नेक्स्ट फंडिंग आएगी उस टाइम पर।
हम्म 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 हम्म
तो आपके Construction लिंक प्लान में ये होता है कि स्टार्टिंग में और जब तक सुपर स्ट्रक्चर आता है पेमेंट ज्यादा चली जाती है, तो वो कहता है कि मैं वो क्यों ना ले लूं, ये क्यों लूं।
मतलब पेमेंट प्लान के डिफरेंट उसके ऊपर, क्योंकि वो इन्वेस्टर को और एंड यूजर को ये लगता है कि मेरी पेमेंट कम जाए।
मैं एक चीज बताऊं आपको, स्पेशली पेमेंट कहीं कम नहीं जाती, पेमेंट ज्यादा ही होती है हमेशा।
हम्म,
आप कैलकुलेट करेंगे जब टेन नाइन्टी का पेमेंट प्लान आता है और ये पेमेंट प्लान आता है construction link, at the end of the day आप जब एक्चुअल में कैलकुलेट करने, मैं बहुत सारे प्रीवियस डेवलपर्स का एग्जांपल दे रहा हूँ जहां मैं काम कर चुका हूँ, आप देखेंगे उनके ना पेमेंट प्लान में वाइड डिफरेंस है, बट मैं वो छह से सात लाख कैलकुलेट करने बैठा ना इनिशियली, फिर मैं एंड पे जब मैंने उनका कैलकुलेशन किया till the time we are getting possession, वो थर्टी परसेंट का जो चंक लास्ट में रह रहा है ना, ठीक है, वो इतना डिले हो रहा है कि लोगों को एक्चुअली पे करना पड़ रहा है इंटरेस्ट।
hmm, हम्म, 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 हाँ, ये डिफरेंट हो जाता
सेम साइकिल हो जाता। Any builder, be it anyone, any builder in this entire world आप बात करें या इंटायर India की बात करें,
है। हम्म,
सारी कैलकुलेशन ऑलरेडी स्ट्रैटेजिकली होती है। मैं बात करूं वो बिल्डर लोगों को थोड़ा ल्यूक्रेटिव जरूर लगता है when we talk about ten ninety, है ना, बिल्डर सबवेंशन तो बहुत जगह बंद भी हो रखे हैं, आपने सुना भी होगा, राइट।
बंद हो गया। हम्म,
सो कई कई डेवलपर्स अभी भी यूज कर रहे हैं, मैं अगर बात करूं, बट फॉर my, मेरे लिए जो फिजिबिलिटी रहती है एंड मुझे ऐसा लगता है कि मुझे क्लाइंट को उतना ही मांगना चाहिए जितना Construction है, हम उस स्ट्रैटेजी पे करते हैं because we wanted to work for a long time, is not just one project.
हम्म, बिल्कुल। hmm, hmm,
हो सकता है कि बहुतों के पास एक प्रोजेक्ट होगा बेचने के लिए, दो प्रोजेक्ट होगा, तो ल्यूक्रेटिव आया जल्दी बेचने की कोशिश है, बट मुझे पूरे आप देखेंगे कि मेरे पास बैक टू बैक जो Projects आने वाले हैं, मुझे लॉन्ग टाइम के लिए काम करना है।
हम्म।
We wanted to be here into the market.
अच्छा, इसमें आप लोग ऐसे कंफ्यूज नहीं होते कि इतने सारे प्रोजेक्ट हैं और कोई आपसे पूछे कि तो उस प्रोजेक्ट के अंदर क्या रेट चल रहा है, कैसे क्या, आप कैसे मैनेज करते हैं इतने प्रोडक्ट को?
होते हैं, डेफिनेटली होते हैं। uh, मैं बात करूं जितने पहले प्रीवियस कंपनीज थे तो मेरे पास दो प्रोजेक्ट्स थे, तीन प्रोजेक्ट्स थे, एक था पहले प्रोजेक्ट, एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट्स बेचते थे, बट when I entered अब मेरे पास बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं मल्टीपल, मेरे पास प्लॉट्स, मेरे पास एस सी ओज भी हैं, मेरे पास फ्लोर्स भी हैं, मेरे पास अफोर्डेबल्स भी हैं, मेरे पास बहुत सारी चीजें हैं काम करने की, मेरे पास Luxury भी है, n number of things are there to work on it.
हम्म, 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 hmm,
So complicated होता है, बट यही है कि it's better always to learn something.
हम्म।
तो मैं तो जो, जो भी प्रोजेक्ट सबसे पहले आता है I visit there, land देखते हैं, रेट देखते हैं।
ये Gurgaon के अंदर अभी जिस जितने भी प्रोडक्ट हैं मेरे हिसाब से हर कंसेप्ट में signature global की प्रॉपर्टी है, यानी आप किसी, और वो भी हर एरिया के अंदर, चाहे आप सोना ले लो।
Absolutely one stop solution for real estate, मैं ये बोलूंगा one stop solution for real estate. आप कोई भी सेगमेंट में जाए, we are there.
<laughs> बिल्कुल।
मतलब अगर मैं अगर आज घर लेने की बात करूं तो सबसे पहला ध्यान कौन सा आना चाहिए कस्टमर के माइंड में, इनफैक्ट चैनल्स के माइंड में, कि signature global के पास ऑप्शंस होंगे।
हम्म, हम्म, signature global. क्योंकि बाकी डेवलपर क्या करते हैं कि एक प्रोडक्ट लेके आते हैं, उसको बेच के करके साइड हो जाते हैं, तब दूसरा प्लान करते हैं।
उसको
लेकिन यहाँ पे क्या होता है, एक साथ वो पहले लॉन्च नहीं होता, इतने दूसरे में की प्लानिंग हो जाती है। तो ये अच्छी बात है कि आ, क्योंकि थोड़ा सा एक चीज और मैं जानना चाह रहा हूँ, जैसे कि मान लीजिए I P O वगैरह लॉन्च किया, काफी अच्छी बात है कि पब्लिक फंड के अंदर आ गए। उसके बाद क्या है कंपनी का अभी जो प्योर जो फंडिंग है जो है, तो क्या वो पब्लिक ही फंडिंग है या अदर भी कहीं से इस टाइप से?
मिक्स फंडिंग रहती है। आपने तो देखा, अब I P O हमने ऑलरेडी लिया है, पब्लिक से भी हमने कुछ फंड लिया हुआ है। I P O launch का मतलब ये है कि public has given something, right.
हम्म, Hmm,
Mix रहता है हमेशा, बट हमारी बुक्स हमेशा क्लियर रहती हैं। That is one of the positive sign.
हम्म,
ठीक है, लोगों को हम आप देखेंगे प्रॉफिट ही दे रहे हैं उससे, तो ये एक अच्छा साइन है।
हम्म, बिल्कुल, ये अच्छी बात है। ऊपर आप अभी Upcoming कुछ अलग अलग एरिया के अंदर भी आप लोगों ने एक न्यूज डाली थी कि आने वाले, तो काफी
आने वाले आप टाइम में देखेंगे सुमित जी that all over Gurgaon and outside Gurgaon also we are there.
hmm hmm.
Told that it's been only eight to ten months you're working with Signature. What inspired you to switch your last job and continue?
What inspired me? So if I talk about the inspiration was seeing that a company is going to bring a lot of work to me. A lot of projects are there.
Yes. <laughs> Lots of work.
Uh, I think बहुत सारे projects रहेंगे मेरे लिए स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं, जिसमें मुझे पूरे Gurgaon की अगर मैं बात करूं, spread across from Gurgaon to Sohna till Manesar.
तो मतलब
एक तो जब हम मल्टीपल Projects में काम करते हैं तो हमें नए नए चैनल से हमें मिलने का मौका मिलता है, सेल्फ Development होती है and you learn about different projects all together. तो I think this is this was for me as a very good opportunity to join Signature Global and I think आगे चल के देखते हैं, let's see what I can do, what can I add to Signature Global.
So you're
Thank you Manoj ji, आपने काफ़ी अच्छा टाइम निकाला और आपने आ, हमारे सब्सक्राइबर को काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन दी अबाउट सिग्नेचर, क्योंकि इतनी गहराई से सिग्नेचर की डिटेल किसी ने नहीं बता रखी है और आपने डिस्कस किया कि Future के अंदर भी कुछ बड़ा आप करने वाले हैं।
Thank you so much.
तो thank you करूंगा मनोज जी अगेन।
मैं सुमित जी आपको thank you बोलूंगा जो आपने मुझे यहाँ पर इनवाइट किया आज एक डिस्कशन के लिए।
जी
It is always good to discuss about the projects, क्या Development हो रही है, तो it is better and wish wish us luck कि हम और Projects लाएं और आप हमारे साथ जुड़े रहें।
जी, thank you, thank you, thank you.
Thank you.